हेलो नमस्कार स्टूडेंट, आज का हमारा टॉपिक है number system part 2। <clears throat> अगर आपने पार्ट 1 नहीं देखा तो पहले आप जाकर इसका पार्ट 1 देखिए, क्योंकि पार्ट 1 में हमने पूरा बेसिक जितना भी इसका था वो कर लिया है। तो आप अगर बेसिक देखेंगे तभी आप पार्ट 2 देखिएगा, इससे क्या होगा, आपका बेसिक अच्छे से क्लियर हो जाएगा। देखिए, हम जिस एग्ज़ाम के लिए फोकस कर रहे हैं वो एग्ज़ाम है सीजी छत्तीसगढ़ पुलिस, ठीक है। हम इस एग्ज़ाम के लिए फोकस कर रहे हैं, तो इस एग्ज़ाम के फोकस के लिए ये पार्ट जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है। इसमें से कम से कम 2 से 3 नंबर के क्वेश्चन आते हैं और 2 से 3 नंबर के क्वेश्चन आप एकदम ईजिली तरीके से पा सकते हैं, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, स्टार्ट करने से पहले एक बात और कह दूं कि अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ वीडियो के नीचे ऐसा लाल कलर का बटन है, इसे दबाकर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और एक बेल का आइकन होगा इसके बगल में, उसे भी प्रेस कर लें ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो डालूँ तो आपको उसका नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाए, ठीक है। तो अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, अगर सब्सक्राइब कर लिया तो बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का हमारे चैनल के साथ में जुड़े रहने का, और जुड़े रहिए ताकि आपको सीजी पुलिस में जितने भी डाउट्स हैं या जो भी इसका सिलेबस है जैसा भी है वो सब हम करने वाले हैं, क्योंकि अभी तक ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं आया है। जैसे ही ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ जाता है उसके बाद हम सीक्वेंस से सारी चीज़ें करेंगे। मैं सब कुछ बताने वाला हूँ आपको सीजी पुलिस के अंतर्गत आपको रिक्रूट होने के लिए, ठीक है, ताकि आप इस एग्ज़ाम को क्रैक कर सकें, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं पार्ट 2 में आज हमारे पास क्या है। तो देखिए, पार्ट 2 में आज हम पढ़ने वाले हैं यूनिट डिजिट। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। यूनिट डिजिट को हम कहते हैं इकाई का अंक, ठीक है। अभी इकाई का अंक होता क्या है, देखिए, जैसे मान लो मैं यहां लिखता हूं 3 2 5 4 6 7 8 9। अब इसके अंदर में इकाई का अंक क्या है, तो इकाई का अंक ये है, राइट साइड से पहला अंक, ये क्या होता है, इकाई का अंक, ठीक। अब हम पहचान तो गए इकाई का अंक ये है, दहाई का अंक ये है, सैकड़ा का अंक ये है, ठीक है। लेकिन इससे क्वेश्चन क्या बनेगा, देखिए इससे क्वेश्चन ऐसा बनता है कि फाइंड द यूनिट डिजिट, ठीक है, फाइंड द यूनिट डिजिट। एक सिंपल सा क्वेश्चन करके देखते हैं कि कैसे फाइंड करते हैं। तो 11 13 14 16, अब इसमें मेरे को क्या करना है, यूनिट डिजिट फाइंड करना है। तो यूनिट डिजिट तो ये इकाई का अंक है, तो हम इनको लेंगे, ये सबको गुणा नहीं करने की जरूरत है, हम इनको लेंगे तो 1 3 4 और 6, आप मल्टीप्लाई कर दिए, 3 का 3 हो गया, ये क्या हो जाएगा 24, फिर ये और ये तो 4 तिया 12। अब यहाँ क्या है यूनिट डिजिट 2, तो क्या हो जाएगा यूनिट डिजिट मेरा क्या हो जाएगा इकाई का अंक 2। तो इस प्रकार के जो क्वेश्चन आते हैं वो इस प्रकार आपको बनाना है, 1 से 2 नंबर आपको ईजिली तरीके से मिल जाएंगे, ठीक है। अब यूनिट डिजिट जो है ये एक्चुअल में होते क्या क्या हैं, तो देखिए क्या क्या हो सकते हैं यूनिट डिजिट।
यूनिट डिजिट। तो ये होते हैं zero, one, two, three, four, five, six, seven, eight और नाइन। ये होते हैं हमारे यूनिट डिजिट, इकाई के अंक। ठीक है, अब देखते हैं इसके अंदर में केस कौन-कौन से हैं, किस किस प्रकार से हम यूनिट डिजिट फाइंड करते हैं, किस प्रकार से बनाते हैं। तो इसके अंदर में हम देखने वाले हैं केस फर्स्ट। केस फर्स्ट के अंदर में हम इस इन यूनिट डिजिट में से लेंगे ज़ीरो, वन, फाइव और सिक्स। ठीक है, तो ज़ीरो, वन, फाइव और सिक्स, इसको हम देखते हैं ज़ीरो, वन, फाइव और सिक्स, ये केस वन है हमारा, ज़ीरो, वन, फाइव और सिक्स। देखिए इनमें से, इसमें से, ठीक है, किसी की पावर, किसी की पावर कुछ भी हो, कुछ भी हो, यूनिट डिजिट सेम रहता है। ठीक है, कोई सा भी इसका पावर हो, कितना भी पावर हो, यूनिट डिजिट क्या हो जाएगा, हमेशा सेम रहेगा। जैसे कि देखिए टेन की पावर में मान लो टेन है, क्या हो जाएगा यहाँ पर यूनिट डिजिट इकाई का अंक क्या है, जीरो, तो जीरो। ठीक है, यहाँ पर देखते हैं और वन के लिए देखते हैं, वन जीरो वन, यहाँ पर मान लो वन जीरो वन है तो वन के पावर में जितना भी लगा लो तो क्या हो जाएगा, वन। ठीक है, इसी प्रकार वन जीरो फाइव के पावर में वन जीरो फाइव है मान लो, तो फाइव के पावर में कितना भी वो कर लो आप तो क्या हो जाएगा, आ, आ, बाद में फाइव ही आएगा। देखिए कैसे आएगा, देखिए पाँच के पावर में एक, पाँच, पाँच के पावर में दो तो पाँच। ठीक है, इसी प्रकार पाँच के पावर में तीन तो पाँच, इकाई के स्थान पर क्या आ रहा है, पाँच। इसी प्रकार छः के में भी देखते हैं, यहाँ लिखा ना छः, सिक्स के पावर में सिक्स तो वन, सिक्स के पावर में टू तो सिक्स, सिक्स, सिक्स के पावर में थ्री तो सिक्स। देखिए हर बार क्या होगा, ये सिक्स रिपीट होगा, इसलिए इसे जितना भी पावर हो इसमें, ये केस वन है, जितना भी पावर हो इनके आगे, इनके ऊपर, तो ये हमेशा सेम रहेंगे। ठीक है, अब देखते हैं केस टू। ठीक है, केस टू में हम निकालेंगे फोर और नाइन। ऑड और इवन तो आप जानते ही होंगे, विषम और सम। तो देखिए फोर के पावर में यदि फोर के पावर में वन है तो फोर, फोर के पावर में टू है तो ये फोर के पावर में अगर मैं थ्री करता हूँ तो सिक्सटी फोर, अगर मैं फोर के पावर में फोर करता हूँ तो टू फिफ्टी सिक्स। इसका मतलब क्या हो रहा है, देखिए फोर के पावर में वन यानी ये विषम, विषम में क्या आया फोर, यहाँ विषम तो फोर, यहाँ सम तो सिक्स, यहाँ सम तो सिक्स। इसका मतलब क्या हो जाएगा कि जब भी विषम आएगा यहाँ पर इसके पावर में तो क्या हो जाएगा फोर, और जब भी सम आएगा तब क्या हो जाएगा सिक्स। ठीक है, इसको याद कर लीजिएगा। इसी प्रकार नौ, तो नौ में देखते हैं, नाइन की पावर नाइन, नाइन की पावर वन में नाइन, फिर नाइन की पावर में टू में एटी वन। ठीक, तो नाइन के पावर में अगर विषम है तो नाइन और सम है तो देखिए विषम है तो नाइन और सम है तो वन। ठीक है, आप आगे करके भी देख लीजिएगा, सेम आएगा। तो ये केस टू है। केस टू में आपको याद रखना है चार का और नौ का। अब देखते हैं केस थर्ड। देखिए अब इनमें से बचा क्या, जो हमारी डिजिट थी उनमें से बचा क्या है, तो बचा है दो, तीन, सात और आठ। ठीक है, बाकी तो हमने कर लिया, ये चार और नौ कर लिया, वन देखिए ये भी कर लिया हमने, जीरो वन फाइव सिक्स। ठीक, अब देखते हैं ये थर्ड वाले में होगा क्या। देखिए थर्ड वाले में जैसे मान लो एक एग्जांपल है कि जैसे ये टू है, तो टू के पावर में मान लो यहाँ पर रहता है कि नाइन, एट और सिक्स। ठीक है, तो इन जब भी इन चारों का हमको निकालना है तो हमको क्या करना है, ये जो ऊपर में जितना भी है इसके दो डिजिट को आपको क्या करना है, फोर से डिवाइड करना है। ठीक है, वैसे तो आप सब में कर सकते हैं लेकिन यहाँ पर करना ठीक रहेगा इन चारों के केस में। फोर से आप इसको डिवाइड कीजिए तो चार दूनी ये क्या हो जाएगा आठ, फिर यहाँ हो जाएगा चार एकम चार, तो यहाँ पर कितना बचा पावर टू, तो टू के पावर में क्या हो जाएगा टू, और टू के पावर में टू क्या हो जाएगा फोर, तो यूनिट डिजिट क्या हो जाएगा फोर। ठीक है, आप सभी में कर सकते हैं इसी प्रकार कि चार से आप इसको क्या कर दीजिए डिवाइड कर दीजिए। आगे देखते हैं, देखिए अब अगर मान लो कि केस ऐसा हुआ कि टू के पावर में यहाँ पर लिखा हुआ है ट्वेंटी एट, ठीक है, तो टू के पावर में ट्वेंटी एट क्या होता है, देखिए अब मैं क्या करूँगा इसको फोर से डिवाइड कर दूंगा, तो क्या हो जाएगा चार सत्ते अट्ठाईस, तो ये क्या हो गया जीरो आ गया। तो अगर जब भी अगर जीरो आ जाएगा तो इसके पावर में वापस क्या हो जाएगा फोर। ठीक है, जब भी अगर जीरो आ जाता है शेषफल, ये जो शेषफल है रिमाइंडर, जब भी जीरो आ जाएगा तो क्या हो जाएगा इसके पावर में हमको फोर लगाना है, ये आप नोट कर लेना। ठीक है, चलिए देखते हैं कि किस किस प्रकार के क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। ठीक, तो देखते हैं, देखिए ये तीन केस अगर आप समझ गए तो आप सब कुछ समझ जाएंगे। देखिए बोल रहा है कि find the unit digit, find the unit digit. अब इन्हीं का उपयोग करेंगे केस वन केस थर्ड का। बोल रहा है ट्वेंटी थ्री के पावर में है थर्टी फोर। अब ट्वेंटी थ्री के पावर में थर्टी फोर है तो इसका मतलब ये नहीं कि हमको ट्वेंटी थ्री के पावर में थर्टी फोर बारी उसको वो करना है। तो हम क्या करेंगे, यूनिट डिजिट का बात हो रहा है तो यूनिट डिजिट क्या है यहाँ पर थ्री। अब थर्टी फोर को क्या करूंगा मैं, थर्टी फोर क्या करना है हमको, फोर से डिवाइड करना है। तो क्या हो जाएगा, आठ चौक बत्तीस, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा टू, तो यहाँ पावर क्या हो जाएगा, रिमाइंडर जो है वो टू, तो यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा नाइन। तो ये होगा हमारा यूनिट डिजिट। देखिए इसी प्रकार और क्वेश्चन करके देखते हैं। यहाँ बोल रहा है ट्वेंटी फोर के पावर में है फोर्टी फाइव, फिर यहाँ पर बोल रहा है ट्वेंटी सिक्स के पावर में है वन ज़ीरो टू, फिर यहाँ पर बोलता है कि सत्ताईस के पावर में है थर्टी। अब इसको सॉल्व करें। देखिए तो यूनिट डिजिट से मतलब है मेरे को, तो यहाँ पर क्या है फोर है, तो फोर के पावर में अगर कुछ भी हो तो क्या होता है, फोर के पावर में अगर कुछ भी होता है तो देखिए हमें हमने यहाँ पर पढ़ा होगा। देखिए फोर के पावर में अगर यहाँ पर क्या है विषम है या सम है, तो देख लीजिए यहाँ पर विषम है या सम है, या तो क्या कर दीजिए फोर के पावर में अगर फोर्टी फाइव दिख रहा है तो क्या कर दीजिए इसको डायरेक्ट फोर्टी फाइव को फोर से मल्टीप्लाई कर दिए, डिवाइड कर दिए, तो ग्यारह चौक चौवालीस होता है, तो यहाँ पर क्या बचा वन, तो फोर के पावर में वन। देखिए यहाँ क्या था विषम था, विषम में क्या आता है वन आता है, ठीक है। फिर यहाँ प्लस, अब सिक्स का तो हमेशा क्या होता है सिक्स, अभी हमने पढ़ा था जीरो वन फाइव और सिक्स का हमेशा क्या होगा, कितने भी पावर हो तो वो सिक्स ही रहेगा। अब देखिए यहाँ पर क्या है सेवन है, सेवन के पावर में क्या है थर्टी है, तो चार से डिवाइड कर देंगे तो कितना हो जाएगा चार सत्ते अट्ठाईस, और यहाँ रिमाइंडर क्या बचेगा टू, ठीक है। तो फोर का तो हो गया फोर, सिक्स का हो गया सिक्स, अब सेवन के पावर में क्या है टू है, तो ये हो गया फोर्टी नाइन, ठीक। अब ये फोर सिक्स और नाइन को क्या कर दीजिए प्लस कर दीजिए, तो क्या हो जाएगा यहाँ पर नाइनटीन, और ये नौ जो है इसका यूनिट डिजिट, यूनिट डिजिट, ठीक है। तो इस प्रकार आपको यूनिट डिजिट फाइंड करना है। चलिए और एक आध दो करके देखते हैं। देखिए एक क्वेश्चन है कि वन टू थ्री के पावर में है one two three into two zero seven eight seven के पावर में है one one seven into one eight nine के पावर में है थर्टीन, ठीक है। इसका यूनिट डिजिट फाइंड करना, तो थ्री के पावर में वन टू थ्री है, तो हम मैं क्या करूँगा, जैसे थ्री के पावर है तो हम क्या दो से दो को ही लेंगे, तो क्या हो जाएगा चार पंचे बीस, और यहाँ बच जाएगा थ्री रिमाइंडर, इंटू क्या हो जाएगा सेवन, यहाँ पर सत्रह है तो सोलह होगा था, तो एक बचा तो एक, फिर यहाँ पर क्या है नाइन, और यहाँ पर क्या है थर्टीन, तो यहाँ पर भी एक, ठीक है। तो ये क्या हो गया नौ तिया सत्ताईस, सेवन और नाइन, फिर क्या करेंगे सात सत्ते उनचास इंटू नाइन, फिर नाइन नाइन एटी वन, तो क्या हो जाएगा यहाँ पर यूनिट डिजिट वन। तो इस प्रकार आपको यूनिट डिजिट फाइंड करना है। देखिए ये जो सीजी पुलिस का एग्जाम है या कोई सा भी एग्जाम है, एसएससी का एग्जाम हो, व्यापम का एग्जाम हो, इसमें यूनिट डिजिट हमेशा पूछा जाता है, ठीक है, और इसी प्रकार पूछा जाता है ताकि आप थोड़ा कंफ्यूज जाएं। देखिए ज-, जैसे कि ये वाला जो क्वेश्चन है, अब ये वाला जो क्वेश्चन हम करेंगे, देखिए ये बहुत बहुत कंफ्यूजन क्रिएट करेगा आपको, ठीक है। देखते हैं, देखिए यहाँ पर क्वेश्चन में बोल रहा है कि 11 into twelve into thirteen into fourteen dash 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 करके हम कहाँ तक जाएंगे, 19 तक। अब मेरे को इसमें यूनिट डिजिट फाइंड करना है, तो देखिए इसका एक मेथड होता है यूनिट डिजिट फाइंड करने का, ये वाले का। देखिए अब ये क्या होगा, 11 12 13 14 15 16 17 18 और 19, ठीक है। अब देखिए यहाँ 5 है, 2 है, ठीक है, यानी यहाँ पर क्या है, इवन है। 5 के साथ अगर एक भी इवन होगा तो क्या हो जाएगा, पाँच दूनी दस, यानी यूनिट डिजिट क्या हो जाएगा, 0। 5 के साथ में ये नोट कर लीजिए यहाँ बगल पे कि 5 के साथ में, 5 के साथ में इवन होगा तो 0, और अगर 5 के साथ में ऑड होगा तो क्या हो जाएगा, 5, ठीक है, इस प्रकार आंसर आएगा। तो देखिए यहां पर हमको 5 के साथ में इवन मिल रहा है तो क्या हो जाएगा इसका आंसर, 0, ठीक है। इसी प्रकार एक नेक्स्ट देखते हैं। देखिए यहां पर बोल रहा है कि 71 के पावर में 71, ठीक है, इंटू सिक्सटी, सेवेंटी टू के पावर में 72, फिर 73 के पावर में 73, इसी प्रकार ये बढ़कर आया 79 के पावर में 79, ठीक है। इसमें मेरे को यूनिट डिजिट फाइंड करना है, तो क्या करेंगे हम, देखिए इसमें अगर 5 के यहाँ अगर 5 ये जो सीरीज चल रही है यहाँ पर अगर क्या होगा, 5 होगा, देखिए 73 के बाद में 74 इंटू 75 और इवन भी है, तो क्या हो जाएगा इसका आंसर 0। लेकिन अगर ये 71, 73 और चलता क्या 75 या सेवन, 71, या अगर ये इवन में चलता या ऑड में चलता और ऑड होता तो क्या हो जाता यहाँ पर, यानी एक भी इवन नहीं होता, ये इवन नहीं होता एक भी, 75 आ जाता, फिर 77 आ जाता, 79 आ जाता, तो क्या हो जाता यहाँ पर 5 आंसर हो जाता, ठीक है। तो ये दो बात आपको याद रखना है इन क्वेश्चन के लिए। तो आज के चैप्टर में इतना ही है यूनिट डिजिट के बारे में, ठीक है। अगर आप इन सब केस को समझ जाते हैं और यूनिट डिजिट फाइंड कर लेते हैं तो आपके एग्जाम में 2 से 3 नंबर का यूनिट डिजिट के बारे में जो भी क्वेश्चन पूछा जाएगा वो आपसे बन जाएगा। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, धन्यवाद।